बॉर्निंग वेस्टीजिन, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आज इस special e-training session में आज हम बात करेंगे वेस्टीज के अग्रीकल्चर पुड़क्ट के बारे में, अग्री 82 के बारे में, एक एक्सिलेंट्स प्रड़क्ट है, वेस्टीज अग्रीकल्चर के टिगरी का, जो कि एक्सिलेंट्स प्रड़र है, एक्टिवीटर है, वेटर है, जो कि मदद करता है आपकी फसल को बढ़ाने में, और अगर आप इसको खीट नाशक के साथ इस्तमाल करते हैं, तो उसके कव प्रड़र फ़ॉप्राइजर के साथ या किसी दूसरे प्रड़क के साथ तो यह उसके उसको इसली मिक्स करने में हेल्प करता है और आपका फसल की गुनुवत्टा को बढ़ाने में, उसकी पैदावार को बढ़ाने में मदद करता है, एक्री एटिटु को आप इरिगीशन के भी साथ इस्तमाल कर सकते हैं, सिचाई के साथ इस्तमाल कर सकते हैं, अगर आप इसको सिचाई के साथ इस्तमाल कर रहे हैं, तो ये क्या करता है? आपके खेत में नमी को, मौशर को लंबे समय तक बनाने में मदद करता है, नमी में पानी को लंबे समय तक बना के रखता है, मौशर को लंबे समय तक बना के रखता है, जिससे होता क्या है, एगर आपके खेत में मौशर लंबे समय तक बना रहेगा, तो आपको चाहि करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसान को पानी देनी की बार-बार जरूर नहीं पड़ेगी और जिससे क्या होगा फार्मर जो कॉस्ट लगा रहा था जो खर्चा कर रहा था आपका इरिगेशन पे से चाही पे वो खर्चा भी किसान का बचेगा वो सेविंग भी फार्मर की होगी एट्यटू क्या है एट्यटू कि फईटू एक नोन-ॉन-फाइटो-टॉक्सिक प्रडक्ट है जो किसी भी तरीके का बैड एफेक्ट नहीं छोड़ता है। जीव जन्तू पे, किसी प्राणी पे, किसी एन्वार्मेंट पे, आप इसको किसी भी पड़क के साथ इस्तमाल कर सकते हैं, कीन नाशक के साथ इस्तमाल कर सकते हैं, फंगी साइड फफूर नाशक के साथ इस्तमाल कर सकते हैं, हर्मी साइड घर्पतवार नाशक के साथ इस्तम स्टार्ट हो जाती है जिससे होता कि आप स्प्रे कर रहे हैं तो आपका द्रॉपलेट फार्मेशन उसमें जब बन जाती है तो आपका निचे जमीन पर गर जाता है तो पूरा किया गरता है अगर अब इसको किसी दूसरे बढ़क के साथ लाने में मदद़ करता है और आपका इसको यह आपका पती हो एंदर पैने करने में भी हेल्प करता है कि टू आइडियल पैकिंग के साथ आता है जो आपका इजिली ब्रेक नहीं होती है और ये प्रड़क्ट सोला साल बैस्टीच की सोला साली की लेगसी का एक परतीख है अगर अलग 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 सीजिजों के साथ अलग अलग प discourत के साथ इस्तमाल कर सकते हैं डियजों को डोज रहेगी अपका अगर अगर अप्रेश्टीी साइड के साथ कीट ना शीट फंगी फ्रफून नाशक या खाद के साथ या फिर वैस चीज किसी प्रड़क के साथ आप स्प्रेम अगर यूज कर रहे हैं तो इन तो की डोज रहेगी 5-10 ml in 15 लीटर वाटर अगर आप इसको हर्भी साइट के साथ इस्तावाल कर रहे हैं खर्पता और नाशक के साथ उसमें आपकी डोज रहेगी 10-15 ml in 15 लीटर वाटर अगर आप फटिलाइजर के साथ इस्तावाल कर रहे हैं पूर एक्जामपल यूरिया के साथ या डीएपी के साथ अगर आप 82 का य अगर आप इरिगेशन के साथ यूज कर रहे हैं सिचाई के साथ तो उसमें डोज रहेगी 160-200 अमल पर एकर अगरे टीन अलग अलग पैकिंग में आता है जो सबसे बड़ी पैकिंग है वो 5 लीटर की है जिसके मर्प है 3850 डीपी है 3319 और इससे पीवी आपको मिलता है 110.63 इससे छोटी पैकिंग है 500 ml की जिसके मर्पी है 440 मेपी है 377 और पीवी आपका मिलता है 12.50 और इससे चोटी है 100 ml into 3. इसका MRP है 315, DP है 270 और PV आपका इससे मिलता है 9. मुझे अमीद है आप इस ट्रेनिंग को शेर करेंगे अपनी टीम के साथ, अपनी डाउनलाइन के साथ, ताकि इनफरमेशन उनको भी मिलती रहे, उनको भी प्रोपर नॉलिज बिलती रहे. So, thank you very much. Stay safe, stay trained, wish you well.